सबको पता है करीम का यार, किसी को छोड़ा है उसने industry में?
तुम्हें मुझे कुछ बताना है।
ये लड़कियां कितनी इनसिक्योर हो जाती हैं।
खाला जिद कर रही थी कि जामुन का पेड़ कटवा दो।
अस्सलाम वालेकुम, मेरी उमर के नौजवानों के साथ मैं हूं सोहेब अलवी और हमारे साथ मौजूद हैं आज rafay rashdi, जो अब एक मशहूर film प्रोड्यूसर डायरेक्टर बन चुके हैं, अवार्ड याफ्ता जिसे हम कहेंगे। Rafay, बहुत बहुत मुबारक हो सबसे पहले तो।
अस्सलाम वालेकुम Sohaib, thank you very much. अल्लाह का करम है, मेहनत है, दुआएं हैं सबकी और इस स्टेज पे पहुंचे हैं। बस दुआ करें कि और भी एक्ोलेड्स मिलें और आगे बढ़ें।
jamun tree इसका नाम है, तो ये किस तरह नाम आया, ये film है क्या, ये तो बताएं हमारे व्यूअर्स को पता नहीं है, जिनको नहीं पता जिनको पता है सबके लिए बता दूं कि Rafay की film jamun tree जो है उसको Cannes award, Cannes film festival में best social justice film का अवार्ड मिला है। और जिस वक्त pakistan में हम social justice के लिए तरस रहे हैं, Rafay कनाडा में बैठे हुए हैं और इनको इंशाल्लाह जून में जब कांस फेस्टिवल होगा तो उसमें बुलाया जाएगा और इन्हें अवार्ड दिया जाएगा। और साथ साथ इनकी film को और भी कई जगह नॉमिनेट किया है, वो सब भी बताइए और film के बारे में भी बताइए।
जी, thank you for the kind words. जी, ब- uh, jamun ka darakht जो है वो टाइटल कंसीव किया था bee gul ने। bee gul हमारी बहुत अच्छी बड़ी राइटर हैं, आला तरीन, उनका ठीक ठाक एक्सटेंसिव कंट्रीब्यूशन रहा है pakistan मीडिया industry में।
जी।
तो मेरा सीरियल था Baadshah Begum, अ, उससे शुरू होने से पहले जो था मैंने bee gul जी को कांटेक्ट किया था। मैंने कहा था मुझे short film पे काम करना है और वो फेस्टिवल के लिए करना है और तकरीबन तीस मिनट की उसकी दौरानिया ड्यूरेशन होगी, उससे आगे नहीं जाना है। अ, और बस उ-, उस टाइम पे जो आइडिया था वो ये था कि मैंने उनको कहा था कि एंटरटेनमेंट industry या, अम, किस-, किसी भी किस्म की industry होती है एंटरटेनमेंट रिलेटेड, उस पे जो, अ, नॉर्म्स हैं ऑफ, अ, अब्यूज़ के या इनजस्टिस के, अ, from gender wars, male and female both, उस पे कुछ तबसरा किया जाए। तो उनका आइडिया था कि हम fashion industry पे फोकस करें रादर देन एंटरटेनमेंट industry पे। अब ज़रूर उनकी एक एक्सटेंसिव एक आइडियोलॉजी रिसर्च होगी। तो उन्होंने कुछ टाइम दिया, पाँच छः महीने, अ, लिखने में, और मुझे भी उस क्यू में लगना पड़ा था उनको रिक्वेस्ट करने के लिखने के लिए, क्योंकि वो भी काफ़ी मसरूफ़ होती हैं। और ये कंसीव किया गया। अ, फिर ये दो साल कुछ रुक गया था क्योंकि सीरियल, अ, मैं शूट कर रहा था उस टाइम पे, और एक टाइम पे एक ही चीज़ हो सकती है। जब वो ख़त्म हुआ, उसकी ड्यूरेशन रनिंग ख़त्म हुई, फिर हमने इसको एग्जीक्यूट किया था जहाँ पे कास्टिंग, अ, हुई और कास्टिंग के अंदर हमारे पास जो है हमने ऑडिशंस लिए बाकायदा, अपने एक्टर्स को फाइनलाइज़ करने के लिए। नापा भी गए थे, नापा के बच्चे भी इन्वॉल्व हैं इसके अंदर और उसमें adnansiddiqui, MahaTahiranii है, samanansari, fouziaaman, Yogeshwar Karera, irfanmotiwala हैं, रमेशा नवल, नौशीन शेख, माज़रत अगर मैं किसी को भूल रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ कि सबको याद रखूँ। तो ये हमने बस कोशिश की थी और उसके जो एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर हैं सैयद मुराद अली, वो parveen shakir साहिबा के बेटे हैं और उन्होंने ज़रूरी उन्होंने ज़रूरी समझा उस टाइम पे जब मैंने डिस्कस किया था कि क्या आप एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर के तौर पे आना चाहेंगे एज़ अ film मेकर, तो उनको स्क्रिप्ट अच्छी लगी थी और वो ऑन बोर्ड भी आए, तो खुशी हुई कि अच्छे लोग जुड़े हुए हैं प्रोजेक्ट में।
ओ
और बस यही मौज़ू है film का और अल्लाह का शुक्र है कि ये कान्स वर्ल्ड film फेस्टिवल में हमें इसका अवार्ड मिला और ये दो और फेस्टिवल्स पे सिलेक्शन हो चुकी है, लेकिन उसका फैसला अभी तक नहीं हुआ है कि क्या हुआ है, जिसमें Los Angeles short film festival है, इंडी film फेस्ट है और वैंकूवर इंटरनेशनल मूवी अवार्ड्स है। अ, तो बस यही है कि short film का फोकस मोस्टली फेस्टिवल्स पे ज़्यादा होता है, बहुत कम्पिटिटिव होता है इसका सेलेक्ट होना और मुश्किल होता है क्योंकि हमने कोई प्रोपेगेंडा तो किया नहीं है। मोस्टली लोग कहते हैं कि लोग प्रोपेगेंडा फिल्म्स बना के सबमिट करते हैं और वो बहुत नेगेटिव होती हैं, तो हमने तो बाकायदा एक मौज़ू उठाया था जो मेरिट पे एक्सेप्ट हुआ है। बाकी अब बस दुआ करें कि फेस्टिवल रन्स में जितनी एक्यूलेट मिले उतना हम सबका फ़ायदा है, industry का फ़ायदा है, मुल्क का फ़ायदा है।
आपने एक film बनाई थी pakistan में, उसके बारे में कुछ बताएं कि वो जो क्या नाम क्या था उसका, क्या रिसेप्शन था?
जी, वो film थी Thora Ji Le और वो मेरी डेब्यू film थी और वो 2015 में मैंने उसका स्क्रिप्ट और स्क्रीन प्ले लिखा था और शूट की थी हमने उसको 2016 में। उसके अंदर ड्रग कल्चर पे मौजू था वंस अगेन और यूथ का कॉन्फ्लिक्ट था। तो जो हमारे मुआशरे में जो यंगस्टर्स हैं कॉलेज में या स्कूलों में जिस तरह से ड्रग्स में एडिक्ट हो जाते हैं और किस तरह उनकी डेली लाइफ में इफेक्ट होता है, ये मेन फोकस था। उसके अंदर बिलाल अब्बास जो हमारे सुपरस्टार हैं, रमशा खान हमारी सुपरस्टार बन चुकी हैं, बाकी जो हमारे एक्टर्स हैं उनका भी काफ़ी अच्छा खासा काम हो रहा है। रिजवान अली जाफरी, एहसन मोहसिन इकराम, फातिमा शाह जिलानी, कासिम खान, ये अब अच्छा अच्छा काम कर रहे हैं अपने एवेन्यूज़ पे। वो पहली कोशिश थी उस टाइम पे। अ, film इतनी नहीं चल सकी थी, अ, मेरे ख्याल से उसकी बहुत सारी वजूहात थी, उसको एक्सेप्ट किया था मैंने और बस उसके बाद प्रोडक्शन में रहे तकरीबन 8-9 साल और उसके बाद वापस डायरेक्शन किया।
parveen shakir साहिबा का सुनकर तो मुझे वो कनेक्शन याद आ गया जो आपकी वालदा का, वालदा साहिबा का parveen shakir के साथ एक special connection, special bond, Iftikhar Arif, Khushbakht Shujaat, आपकी वालदा सुल्ताना सिद्दीकी एंड parveen shakir, ये जो एक पूरा एक ग्रुप था। तो आपकी वालदा इस film की प्रेजेंट उन्होंने ही की है और उनका इसमें क्या रहा है? उनकी तो कनेक्शन तो आपके सबसे पहले वही काम आ गया।
देखें अ, इसमें कोई शक नहीं है कि parveen shakir साहिबा के साथ एक बहुत गहरा रिश्ता अ, था बचपन से और अ, अम्मी के साथ उनकी एक बहुत क्लोज़ निट रिलेशनशिप थी और जो उनके बेटे हैं मुराद, बचपन से हम जो हैं आपस में इन टच रहे हैं। तो ये जो रिश्तेदारी है ये हम निभाते आ रहे हैं जनरेशंस की और मेरे ख़्याल से अ, मुराद का ऑन बोर्ड होना भी था एक किस्म से समझें कि पाकिस्तानी लीनिएज है, कंटिन्यूएशन है लेगेसी की। उनकी वालदा की बहुत कॉन्ट्रिब्यूशंस रही हैं, अ, अम्मी की अपने एंड पे रही हैं। तो वो सर्कल बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि वो इंटैक्ट था और उसने थोड़ा-सा जॉइन करके वापस जो है हम जैसे यंगस्टर्स को आगे लेके गए हैं क्योंकि मेरे ख़्याल से एक फ़र्ज़ होता है कि किसी न किसी तरह से जो नेक्स्ट जनरेशन है, वो अपनी लेगेसी को कोशिश करे कायम रखने की, तो हम भी कोशिश ही कर रहे हैं।
बिल्कुल। अच्छा, जो film की आप थीम बता रहे हैं, इट रिमाइंड्स मी ऑफ वो जो मधुर भंडारकर की फिल्म्स आती थी, पेज थ्री, fashion और इस तरह का, उस तरह का कुछ इसके अंदर है?
देखें अ, हमने किसी film से इंस्पिरेशन तो नहीं ली थी अ, या वो कहते हैं कि आपने इमिटेट किया है। मेरा तो फ़ोकस था एंटरटेनमेंट industry में और fashion जो film थी मधुर भंडारकर की, वो अ, डील करती है मेरे ख़्याल से rise and fall of diva की, आइकॉन की। उसका थीम था कि किस तरह से आप सुपरस्टार बनते हैं और गिरते हैं।
हम्म।
तो उससे हमारा कुछ लेना-देना नहीं है। हाँ, ये ज़रूर ये ज़रूर हकीकत है कि fashion industry को हमने दिखाया है इसके अंदर, लेकिन हमारा थीम उस पे फ़ोकस नहीं करता कि कोई सुपरस्टार एक डीवा थी, वो गिर गई। हमारा फ़ोकस करता है the abuse of power dynamics कि किस तरह से लोग इस्तेमाल करते हैं टैलेंट को industry के अंदर अपने फ़ायदों के लिए और क्या किस्म का जो करप्शन चलता है industry में वो है। और अगर इन मौज़ूआत पे अगर हम बात करते भी हैं और अगर म-, अ, मधुर भंडारकर ने इन तरह, इन सारे सब्जेक्ट्स पे जो हम कहेंगे सोशल थीम्स को टच किया है, तो वो भी एक अच्छी अप्रोच थी। ये वो भी उनकी, उनकी कहानियाँ थी, तो हमने भी अपनी कहानी बताने की कोशिश की है। लेकिन जो एक चीज़ हमने अवॉइड की है, हमने इसके अंदर कोई फैसला नहीं, फैसला नहीं किया है, क्योंकि ये एक टॉपिक है जो मेरे ख्याल से ऑडियंस डिसाइड करे कि कौन सही है या गलत है। और पॉपुलर कल्चर में जब भी, अ, मर्द और औरत का कोई टकराव होता है तो उसका कोई रेजोल्यूशन निकलता नहीं है। तो एज अ film मेकर ये मुझे नहीं लगता कि मेरी जिम्मेदारी थी कि मैं कोई इस पे बायस करके फैसला लूँ, तो हमने इसको ओपन एंडेड छोड़ा।
अच्छा, ये बताइए कि आप हम लोग जो pakistan में हैं, ये इस film को किस तरह देख सकेंगे, क्या तरीक़ाकार होगा हमारे लिए?
अच्छा सवाल है। <clears throat> असल में अ, short film के एवेन्यूज़ जो हैं वो बहुत कम होते हैं cinema के लिहाज़ से। किस्मत अच्छी हो जाएगी अगर कोई cinema ओनर बोलता है कि यार हम इसको एग्ज़िबिट करें, क्योंकि मेरे ख़्याल से हमारे सिनेमाज़ ड्राम ड्रामों को भी एयर करते हैं कभी-कभी। कोई ड्रामा अगर कोई चल जाता है तो उसको भी 30-40 मिनट की ड्यूरेशन पे डीसीपी कन्वर्ट करके चला देते हैं।
हम्म।
हम इस पॉइंट पे अभी पहुँचे नहीं कि हम किसी के साथ डिस्कस करें, लेकिन एक पाकिस्तानी film है ज़रूर चलनी चाहिए अ अ, अपने मुल्क में वहीं से ओरिजिनेट हुई है, वहीं पे बनी है, वहीं की टैलेंट है। अ, तो हम तो ये चाहेंगे कि वहाँ रिलीज़ हो। अब वो उसके मैकेनिक्स और प्रॉस्पेक्ट्स क्या हैं, उसकी हमने अभी ती अभी किसी के साथ कन्वर्सेशन की नहीं है। और अगर जस्ट इन केस अगर वो अ, एवेन्यू नहीं भी चलता है, सो दूसरे एवेन्यूज़ हमारे पास satelllite राइट्स हो जाती हैं या ओटीटी प्लेटफ़ॉर्म्स हो जाते हैं। तो वंस अगेन अभी हम उसके बहुत ही अर्ली स्टेजेस में हैं कि हम उस पे कोई फ़ैसला लें, क्योंकि लिटरली 2 महीने पहले हमने की हमने film की फेस्टिवल रन शुरू की है, तो उसका भी एक टाइम होता है कि देखने के लिए कि कहाँ-कहाँ film इंटरनेशनली उठती है और उसके बाद आप उसको पिच करें।
बिल्कुल।
सो वर्क इन प्रोग्रेस है मेरे ख़्याल से, कोशिश करेंगे जितने ज़्यादा लोग देख सकें और फीडबैक दें, फ़ायदा मिले।
बहैसियत film फिल्मसाज, बहैसियत हदायतकार, आपने बचपन में क्या क्या देखा और आपको क्या किस तरह इंस्पिरेशन हुई आपकी कि आप एक film बनाते? क्योंकि ये तो ऐसी जगह है कि बहुत कम लोग इस गली में आते हैं।
जी, बिल्कुल आप सही फ़रमा रहे हैं। अ अ, बचपन में स्कूल के टाइम पे हमारे पास pakistan में तो इतने एवेन्यूज़ अवेलेबल नहीं थे कि हम film स्कूल जाएँ या मीडिया साइंसेज़ पढ़ें। हमें तो चॉइस दी जाती थी बेटा ज़रा आईटी पढ़ लो या अपना साइंस पढ़ लो या बैंक जॉइन कर लो या वो कर लो। मीडिया एक बहुत ही टेक्निकल फ़ील्ड है और अर्निंग मैकेनिज़्म्स मीडिया के अंदर बहुत कम होते हैं अ, जब आप film की industry में आते हैं। वालदा को ज़िंदगी भर देखा था टेलीविज़न पे और उनके सेट्स पे जाता रहता था जब मैं छोटा था। अ, सुल्ताना आपा अ, उनके शो प्रोड्यूस करती थीं, डायरेक्ट करती थीं और बचपन से तकरीबन कुछ सेट्स पे एक एनवायरनमेंट रही जहाँ पे मैंने ये चीज़ें खुद देखी। तो एक शौक था बचपन से कि मैं इस फ़ील्ड में एंटर हूँ, लेकिन प्रोफ़ेशनली स्पीकिंग तो मैं एक बैचलर हूँ इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, मेरे मास्टर्स जो हैं वो बिज़नेस सिस्टम्स एनालिसिस में है। और जब शादी हो चुकी थी, बच्चे हो चुके थे, इस फ़ील्ड में वापस आना जो था, थोड़ा-सा रिस्की हो जाता है क्योंकि आप वापस एक फ़ील्ड छोड़ के किसी और एवेन्यू में आ रहे हैं। तो उसमें मैं ज़रूर अपनी फ़ैमिली को क्रेडिट देता हूँ कि उन्होंने बहुत बेयर किया है मेरे साथ और ये बहुत ही डिफ़िकल्ट फ़ील्ड है, कम से कम pakistan में सर्वाइव करने के लिए क्योंकि इंडिपेंडेंटली फ़िल्म मेकर्स जो हैं, वो सर्वाइव नहीं कर पाते हैं। कुछ वजूहात हैं कि उसकी वजह से शायद मैं भी बाहर ही बैठा हुआ हूँ, किसी वर्क अपॉर्च्युनिटी में कि हम जो हैं बाहर एग्ज़िबिट करें, बाहर हाथ-पैर मारें। अ, डिफ़िकल्ट हो गया है, तो अ, इस तरह से इंडिपेंडेंट फ़िल्म मेकर, प्रोड्यूसर का काम करना।
uh, within the media industry. हालाँकि हमारे ड्रामे बड़े मशहूर हैं और हम film industry के अंदर वापस एंटर हो रहे थे और कोविड का थोड़ा नुकसान पहुँचा और उसकी वजह से फिर चीज़ें बैठ गईं। लेकिन क्रेडिट अभी भी जाता है फ़िल्म मेकर्स को, वो कोशिश कर रहे हैं। और बस जो भी है एक्सपीरियंस से सीखा है अ अ, हाथ-पैर मार के, काम करके, नौकरी करके, कुछ का अरसा काम किया। हम टीवी के प्रोडक्शन हाउस में, मोमल एंटरटेनमेंट में कुछ 10-12 सीरियल बनाए उनके साथ और उसके साथ जो है आहिस्ता-आहिस्ता जो है नेटवर्किंग, पीआर, एक्सपीरियंस कर कर के जो है इसी तरह से आगे बढ़े। ये बहुत ज़रूरी होता है कि आप pakistan में मेरे ख़्याल से ऑन ग्राउंड एक्सपीरियंस बहुत मैटर करता है और हमारे बच्चे जो हैं अभी मीडिया साइंसेज़ के अ, film ग्रेजुएट्स पढ़ के अच्छी-अच्छी फ़िल्में बना रहे हैं। लेकिन अ, एक्सपीरियंस आपको ऑन फील्ड का बहुत ज़रूरी है। तो मेरी तो यहीं से लेगेसी और लीनिएज आती है और मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि जिन लोगों ने मुझे चांस दिया अ, काम करने का और क्रेडिट गोज़ टू देम।
सबको पता है करीम का यार। किसी को छोड़ा है उसने industry में?
भाई इस औरत को नंबर वन बनना है बस।
बहुत शुक्रिया आपका राफे, अपने टाइम दिया और इंशाअल्लाह हमारी दुआ यही है कि ये film जो है आपकी short film, इसको इसी तरह कामयाबियाँ मिलती रहे ताकि आप हमें और अच्छी अच्छी चीज़ें बना के दें।
नहीं, थैंक यू वेरी मच शोएब साहब, आपने अपने शो पे मुझे लिया, मुझे खुशी हुई कि इस इसके बारे में हम बातचीत कर सकें क्योंकि हमें ये प्लेटफ़ॉर्म्स भी चाहिए अ, एक्सप्रेस करने के लिए। और बस दुआ करें इंशाअल्लाह जितने फेस्टिवल्स में हम पहुँचेंगे उतना मुल्क का फ़ायदा होगा, उतना industry का फ़ायदा होगा।
खुदा हाफ़िज़।
हाफ़िज़।